नहीं है कि ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों को अलग से छाट छाट के दिखा रहा हूँ और बना कुछ और रहा हूँ। देखो ये है हमारा रियल में, अगर बाजार वाले जैसा, ठेले वाले जैसा आप, अगर आप लोग भी सोच रहे हैं पानी पूरी golgappa बनाना, तो बिल्कुल आसान एकदम परफेक्ट वीडियो है ये आप लोगों के लिए। अब ये हिसाब से हम लोग फ्राई करते हैं। तरीका कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है दिल से हमारे यूट्यूब चैनल में। क्या आप भी बनाना चाहते हैं बिल्कुल मेरे जैसा फुली फुली क्रिस्पी क्रंची पानी पूरी golgappa पानी पतासा? तो आज मैं ऐसा तरीका बताऊंगा आप लोगों को ना कि जैसा कि मैं खुद बनाता हूँ वैसा ही एकदम परफेक्ट, एकदम जबरदस्त, बहुत ही आसान, बहुत सरल तरीका है। बताने से पहले मैं आप लोगों को दिखा दूं जो golgappa हमारा पानी पूरी बना है, बना कैसा है। आप लोग देख सकते हैं हमारा जो golgappa बना है कितना फुली फुली, कितना क्रिस्पी और कितना क्रंची है आप लोगों के सामने है। ऐसा अगर आप लोग भी सोच रहे हैं तो आप लोगों के लिए आसान हो जाएगा। ये देखो ऐसा एकदम जबरदस्त, ऐसा ही तरीका बताऊंगा बहुत एकदम। अगर अच्छे से वीडियो देख लेंगे तो आज के बाद किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं पूरे गारंटी, पूरे दावे के साथ कहता हूँ। चलो मैं ज्यादा टाइम नहीं लेता हूँ, अब चलो शुरू करता हूँ। जो लोग भी कमेंट कर रहे हैं कि मतलब रवा क्या चीज़ है और बनता कैसे है golgappa, तो आप लोग देख सकते हैं। सबसे पहले ये हमारा मीडियम सूजी, अगर आप लोग सूजी, ये देखो ये मीडियम वाला सूजी हमारा, ये ऐसा करके हमारा पाँच किलो है। ये देखो ये पाँच किलो सूजी हमारा, ये देखो। और ये देसी गेहूं का आटा है। और उसके बाद ये 200 ग्राम ये हमारा चने का बेसन है। ये सब मिलाकर हम बनाने वाले हैं आज जो golgappa, ये पूरा मिलाकर बनाऊंगा। पूरा पाँच किलो है। सबसे पहले हम इसको छान लेते हैं, देखो ये हिसाब से, ताकि इसके अंदर जो भी कचरा रहे निकल जाए। ये अब ये हिसाब से हम पूरा इसको छान लेंगे। ये मीडियम हमारा सूजी है, सूजी और रवा मैं जानबूझ के बोलता हूँ ताकि जो लोग बहुत अलग अलग नाम से बोलते हैं, इसलिए मैं दो, मुझे दो पता और दो बोली, दो बोल देता हूँ कभी भी। अब ये हिसाब से हम पूरा पहले इसको छान लेंगे। ये देखो दूसरा हमारा, ये हिसाब से हम पूरा छान लेंगे। उसके बाद इधर जो है ये भी छान लेंगे। पूरा हिसाब से छानने के बाद उसके अंदर फिर क्या मिलाऊंगा वो बिल्कुल अगर आज ये वीडियो देखेंगे तो पूरा कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा, क्या मिलाना है क्या नहीं मिलाना। बहुत लोग कमेंट करते हैं कि मतलब सर इसके अंदर क्या क्या मिलाते हैं, तो आज के बाद किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब ये हमारा आप लोग देख सकते हैं हो गया ख़त्म। उसके बाद इसके अंदर मिलाने की बारी है। अब आप लोग यहीं से शुरू करो अच्छे से, जो जो देखना है ना यहीं से आप लोग देख सकते हैं। ये पाँच किलो रवा और दो सौ ग्राम ये हमारा बेसन, ये इसको भी छान लिए। उसके बाद ये 200 ग्राम बेसन मिलाने के बाद अब ये हम मिलाने वाले हैं इसके अंदर। ये देसी आटा है, घर का देसी आटा। ये देखो, ये आटा मिलाने के बाद अब इसके अंदर मिलाना है ये अपना, ये खाने का सोडा है। मैं अगर आप लोगों को पाकेट भी दिखा दूं ताकि ये कंफ्यूजन ना रहे क्या है क्या नहीं है। देखो ये है खाने का सोडा, ये इधर से भी आप लोग देख सकते हैं। ये देखो, ये है खाने का सोडा। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पूरा बढ़िया से, कि पूरा रवा बेसन आटा सब मिक्स हो जाए बढ़िया से। उसके बाद फिर हम, ये है हमारा आटा लगाने की मशीन, हम इसमें इसका आटा लगाएंगे। अब ये सब मिक्स करने के बाद देखो, अब डाल देंगे हम इसको ये मशीन के अंदर। ये आ गया मशीन के अंदर। अब हम करेंगे अपना मशीन चालू। आप लोग देख सकते हैं गोलगप्पे का आटा लगाने के लिए बहुत ही परफेक्ट मशीन है ये। अब ये हो गया मशीन हमारा चालू। अब मैं आटा लगा लेता हूँ पहले। अब ये हिसाब से आप लोग देख सकते हैं, हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और ये पानी मैं कम से कम ढाई लीटर मेरे हिसाब से डालूंगा। ये हिसाब से देखो, ढाई लीटर में मेरा पाँच किलो अच्छा एकदम बढ़िया लग जाएगा ये हिसाब से। आप लोग देख सकते हैं हमारा आटा लग के हो गया है रेडी। ये देखो, ये हिसाब से आटा लग के हो गया रेडी। अब हम मशीन कर देते हैं बंद पहले। ये हो गया हमारा मशीन बंद। अब इसके बाद क्या करना है आगे, जैसे कि मैं हमेशा बताता हूँ हर वीडियो में। अब उसके बाद देखो, ये पूरा आटा मैं ऐसा पॉलीथीन में भरूंगा। ये जो है इसके अंदर ऐसा निकाल लूंगा पूरा। उसके बाद ये हिसाब से ये अगर आज का वीडियो देखेंगे तो बहुत आसानी से हर चीज समझ जाएंगे। बहुत एकदम परफेक्ट बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मतलब मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कुछ और बता रहा हूँ कुछ और। देखो ये हिसाब से अब इसको ऐसा अच्छे से दबा के इसको थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट के लिए मैं छोड़ूंगा। सिर्फ पाँच मिनट छोड़ के उसके बाद फिर हम इसको मसल के बनाएंगे, इसका लाट लगा के पेड़ा बनाएंगे। ये देखो, ये हो गया हमारा परफेक्ट रेडी। अब चलो इसको पाँच मिनट छोड़ देते हैं ऐसा। अब पाँच मिनट के बाद देखो हम इसको बाहर निकाल लेंगे। अब इसको बाहर निकाल के अब इसको एकदम अच्छे से मसल लेना है, एकदम मेहनत से, कि हम आटा हमारा एकदम जितना बढ़िया आपका आटा साफ होगा उतना बढ़िया आपका पानी पूरी golgappa भी बनेगा। और जो भी तरीका मैं बता रहा हूँ एकदम रियल है, ऐसा कुछ नहीं है कि आप लोग सोचेंगे कि हाँ तरीका सही नहीं है। मैं आप लोगों को अभी फ्राई करके भी दिखाऊंगा कि मतलब हाँ फूल रहा है कि नहीं फूल रहा है। आप लोग खुद देखना, उसके बाद बताना, कमेंट करना कि सही है कि गलत है। मैं ये हिसाब से अच्छे से मसल लूँगा दो तीन मिनट दोनों तरफ से, ताकि हमारा अच्छे से साफ हो जाए।
अब एक तरफ से मसलने के बाद देखो अब इसको हम पलट लेंगे दूसरी तरफ। ये अब कर लिए दूसरी तरफ, उसके बाद अब इधर से भी वैसा ही मसलेंगे। ये खूब अच्छे से खूब मेहनत से मसलना है। ये एक ये इस बात को बिल्कुल ध्यान देना, जितना अच्छा मसलेंगे उतना बढ़िया आपका पानी पूरी golgappa बनेगा। ये हिसाब से मसल लेंगे। मसलने के बाद फिर हम इसका करेंगे कटिंग। अब हमारा मसल के हो गया एकदम परफेक्ट रेडी। अब इसका हम कर लेंगे पहले कट-, कटिंग, उसके बाद इसका लाट लगा के फिर हम पेड़ा बनाएंगे। ये हिसाब से अब इसका कटिंग हो गया। होने के बाद अब इसका लाट लगा लेंगे सबसे पहले। ये आप लोग देख सकते हैं और इससे खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पानी पूरी बनाने वाला है कि वीडियो बनाने वाला है। अब इससे अंदाज़ा आप लोग खुद लगा सकते हैं। अब इतना सारा अब ये हिसाब से ही कर लेना है। ये थोड़ा सा लंबा करने के बाद अब इसको दबा के हम पहले कर लेंगे चपटा, ये हिसाब से। इधर देखो अभी लंबा हो रहा है और इधर दबा रहे हैं। अब इधर इसको भी दबा लेंगे, उसके बाद करेंगे हम कटिंग इसका। अब ये रहा हमारा कटिंग करने का तरीका कुछ ऐसा है और ये हिसाब से ही हम लोग करते हैं। और एक चीज़ और, कभी भी कटिंग करने के बाद, जैसे कि मैं आटा लगाने के बाद पॉलीथीन में रखा था, वैसा कटिंग करने के बाद भी पॉलीथीन में ही रखना है। इस बात का बिल्कुल ध्यान देना कि हवा बिल्कुल ना लगे आटे के ऊपर, अगर हवा लगा तो ख़राब हो जाएगा। अभी मैं आप लोगों को भी दिखाता हूँ, हम लोग शुरू से आखिरी तक इसको पॉलीथीन में ही भर के रखते हैं। अब इधर का भी ऐसा कट कर लेंगे। अब कटिंग करने के बाद देखो ऐसा उठा के हम इसको रख लेंगे पॉलीथीन के अंदर। अभी इसको भी उठा के रख लिए हैं पॉलीथीन के अंदर और इसको भी उठा के रख लिए हैं। अब हम इसका बनाने वाले हैं पेड़ा, एकदम परफेक्ट। अगर सोच रहे हैं ना बिल्कुल एकदम बाजार जैसा, तो बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा आज का वीडियो आप लोगों के लिए। अब ऐसा एक एक लेना है, उसके बाद ये हिसाब से लंबा करके अब अपने साइज के हिसाब से इसका कटिंग कर सकते हैं। जैसा छोटा बड़ा आप लोग खाना पसंद करो, चाहे बेचने के लिए बना रहे हैं तो रेगुलर के हिसाब से आप लोग बना सकते हैं। ये देखो, ये रहा हमारा पेड़ा बनाने का तरीका कुछ ऐसा है।
आप लोग देख सकते हैं, जो भी है आप लोगों के सामने है। अगर ये हिसाब से आप लोग भी सोच रहे हैं पानी पूरी golgappa पानी पतासा बनाना, तो बिल्कुल एकदम आसान हो जाएगा। जैसे कि ये मेरा सूजी वाला है तो ऐसा आप लोग भी बना सकते हैं बिल्कुल बाजार जैसा। और जो हमारा इसका वजन है, ये हमारे पेड़े का साइज, ये हमारा चार से पाँच ग्राम के बीच में है। ये चार से पाँच ग्राम के बीच में हम लोग इसका वजन रखते हैं। अब ये ये हिसाब से हम कर लेंगे पूरा कटिंग। कटिंग करने के बाद इसमें मिलाना क्या चीज़ है और बेलना कैसा है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। ये हिसाब से आप लोग देख सकते हैं। अब ये हिसाब से हम पूरा कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद देखो ये दस ग्राम लेना है। ये अपना जो देसी आटा डाले थे इसके अंदर वही आटा थोड़ा सा हम बचा के रखे थे और उसके बाद अब ऐसा हल्का सा उसके ऊपर मार देना है। ये ऐसा ये हल्का हल्का ये हल्के हाथों से ऐसा मिला देना है ताकि हमारा हर गोली हर पेड़े के ऊपर लग जाए जो हमारा आटा है। और उसके बाद ऐसा मिलाने के बाद वापस निकाल लेना है पॉलीथीन के अंदर। अब देखो आटा जब लगाए थे उसके बाद भी पॉलीथीन के अंदर और कटिंग करके उसके बाद भी देखो पॉलीथीन के अंदर। अब ये इसको पेड़ा बनाए तो भी पॉलीथीन के अंदर। और इधर देखो हम लोग हाथ से बेलेंगे और इधर हमारा रहा ये पानी पूरी का मशीन। हम लोग इससे भी बेलते हैं और हाथ से भी बेलते हैं। और आप लोगों को मैं आज हाथ से बेलने का बता देता हूँ ताकि आप लोगों के लिए बिल्कुल एकदम आसान हो जाए। और बेलना कैसा है, बेलने का तरीका सबसे ज़रूरी बात है कि जब तक आप लोग सब कर लेंगे मानता हूँ, लेकिन अगर जो बेलना बरो बेलेंगे नहीं बरोबर ना, मोटा पतला हुआ, अगर थोड़ा भी मोटा पतला होगा तो उससे क्या होगा कि पूरा आपका पपड़ी बन जाएगा, नहीं तो पूरा बाद में फूलने के बाद नरम हो जाएगा। अगर पतला होगा तो पपड़ी बनेगा, अगर मोटा होगा तो फूलने के बाद नरम होगा। इसलिए कभी भी इसको बिल्कुल ध्यान से ही बनाना है। और जब तक ये बेलने का रहा सवाल, और आप लोग देख सकते हैं ये है हमारा बेलने का तरीका कुछ ऐसा है, आप लोग देख सकते हैं हमारा साइज। और जो अगर थोड़ा सा अगर आप लोग बना रहे हैं तो मेहरबानी करके आप लोग कभी भी कपड़े के ऊपर ना रखकर आप लोग पॉलीथीन पे रखो। सबसे खास बात, अगर ये सोचो कि मैं कपड़े के ऊपर रख रहा हूँ और मुझे पॉलीथीन पे रखने के लिए क्यों बोल रहे हैं, तो रियल में मैं आप लोगों को दिल से बता रहा हूँ कि ये अगर कपड़े के ऊपर रखेंगे तो ख़राब हो जाएगा, अगर पॉलीथीन पे रखेंगे तो परफेक्ट बन जाएगा। ये है हमारा गणित। और ये हिसाब से देखो हम बना लेते हैं। उसके बाद ये आगे और जो है ये आप लोग देख सकते हैं हमारा साइज जो है, ये देखो ये है हमारा। ये मोटा पतला अगर होगा तो यही खराब होने का पूरा चांस रहेगा, इसलिए कभी भी ध्यान से ही बेलना है कि मोटा पतला ना हो। अगर मोटा पतला होगा तो खराब हो जाएगा। अब देखो ये हिसाब से हम लोग बेल के रखते हैं और बेलने का तरीका कुछ हमारा ऐसा है। और इसके पहले हम बेल लेते हैं, बेलने के बाद फ्राई करेंगे तो आप लोगों को दिखाऊंगा कैसा हम लोग फ्राई करते हैं और कैसा बन रहा है हमारा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।